हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी, welcome to my new video. कैसे हो आप सब लोग? आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास है, क्योंकि आज की वीडियो में कुछ ऐसी रेसिपी लेके आए जो आप लोगों के लिए फेवरेट है, सबको पसंद होती है। बाहर मार्केट में बहुत महँगा मिलता है। तो आज की वीडियो में आप लोगों के लिए मोमोज बनाना बताऊंगी। आ गया ना मुंह में पानी। तो कुछ लोग कहते हैं ना मेरे वहाँ मोमोज स्टैंड नहीं है, उसकी रेसिपी क्या है, चटनी कैसे बनती है मोमोज का, तो बहुत इजी है। तो मैं आज बिना स्टैंड के कढ़ाई में बनाना बताऊंगी। तो है ना आप लोग एक्साइटेड? चलिए जल्दी जल्दी फटाफट बनाते हैं, आप लोगों को खिलाते हैं।
तो फ्रेंड्स, मोमोज़ बनाने के लिए सबसे पहले हम गाजर लेंगे, पत्ता गोभी लेंगे और प्याज लेंगे और ये तीनों चीज़ कद्दूकस कर लेंगे। ध्यान रखें पत्ता गोभी दो हिस्सा होना चाहिए और गाजर एक हिस्सा, और प्याज तो अपने अकॉर्डिंग, कोई कम खाता कोई ज़्यादा, उस अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो मैंने एक बड़ा प्याज कद्दूकस किया है और दो हिस्सा पत्ता गोभी हो गया और गाजर हो गया। देख लीजिए ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा मीडियम साइज़ का कद्दूकस करना। तो अब मैंने तीनों चीज़ कद्दूकस हो गए हैं। इसके बाद अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा ही ऐड करेंगे। नमक इसलिए हम ऐड करेंगे क्योंकि ये जो पानी है इसका एक्स्ट्रा पानी जो सब छोड़ दे, और जब ये पानी छोड़ जाए, छोड़ देगा ना तो बढ़िया अच्छे से निचोड़ेंगे फिर सही। और इसका जो निचोड़ेंगे अभी तो इसका जो जूस होता है वो आप पी सकते हैं, क्योंकि उसी अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। और चाहे अभी आटा गूँथना होगा उसमें डाल सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। ऐसा करें पूरा अच्छे से मिला लेना, फिर इसको अच्छे से प्लेट में ढक देंगे और ऐसे रखना कि ज़्यादा हवा हवा ना पास हो। इसको ढक के बीस मिनट के लिए रख देंगे। अब हम मोमोज की चटनी बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने फ्राईदान ले लिया है और अब दो टमाटर ले लिए हैं और लहसुन लेंगे पूरा। तो हम कम बना रहे तो इसलिए हमने कम लिया, आप ज़्यादा बनाइएगा तो ज़्यादा ले लीजिएगा। और अब डालेंगे साबुत लाल मिर्च। मिर्च हम तो इतना ही हमको पसंद है तो मैंने इतना डाला। आप पानी डालेंगे, पानी थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड करेंगे क्योंकि पानी कम होगा ना तो बॉयल नहीं होगा अच्छे से, पानी जल जाएगा, तो इसलिए पानी ज़्यादा होना चाहिए। और अब इसको गैस पे चढ़ा देंगे बॉयल होने के लिए। और ये देखिए अच्छे से बॉयल हो रहा है, इतना अच्छे से बॉयल हो रहा है कि ऊपर की जो छिलका था वो हट गया। अब ये बॉयल हो गया, अब इसको बंद कर देंगे, ठंडा होके इसको पीस लेंगे और इसमें ऑयल और अदरक का पेस्ट और मैगी मसाला, सब्जी मसाला डाल के हल्का सा फ्राई कर लूँ। और ये सॉस थोड़ा सा पतली होनी चाहिए, ज़्यादा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, पतली होनी। अब चटनी भी रेडी हो गई और अब हम आटा गूँथेंगे। तो आटा गूँथने के लिए हमने आटा इतना लिया है, थोड़ा ज़्यादा ले सकते, कम ले सकते, आपको जितना बनाना होगा। उसके बाद हम थोड़ा नमक ऐड करेंगे। तो नमक थोड़ा सा ही ऐड करेंगे क्योंकि ज़्यादा जब हो जाएगा ना तो फूल जाएगा, तो इसलिए कम ऐड करेंगे। उसके बाद रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे तो वो भी कम ही लेंगे क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा ना तो टाइट टाइट हो जाएगा समोसे के जैसा। तो हमको ये टाइट नहीं चाहिए ना, तो थोड़ा नॉर्मल चाहिए। अब इसको मिला लेंगे अच्छे से और अच्छे से मिलाएँ क्योंकि कहीं गुलथी उल्थी ना पड़ जाए, गुलथी पड़ जाएगी तो फिर बेलने में प्रॉब्लम होगी। तो अच्छे से अब इसको मिला लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी लेके इसको गूँथ लेंगे। तो ऐसे गूँथेंगे कि जैसे कि पूड़ी का आटा होता है, ना ज़्यादा गीला ना ज़्यादा टाइट। और अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी करके यार बनाइए। हमने आटे को गूँथ लिया है और अब इसको ऑयल लगा के थोड़ा सा इसके ऊपर या फिर ऐसी पंद्रह से बीस मिनट के लिए ये भी रख देंगे। अब आटा भी रेडी हो गया, इसको मैंने निचोड़ लिया है और इसको ले आए हैं। अब इसको फ्राई करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ऑयल डाला है, अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और इसको फ्राई करेंगे। कुछ लोग ज़्यादा फ्राई करते, कुछ लोग कम, जिस आपको जैसा पसंद होगा आप वैसे फ्राई करके इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब देखिए सब कुछ रेडी हो गया तो हम बनाएंगे मोमोज़। तो इसके लिए मैंने छोटी छोटी लोइयाँ काट ली हैं, जिसको बड़े खाना वो बड़े काट ले, जिसको छोटे खाना तो मुझे मीडियम साइज़ के चाहिए, तो इसलिए मैंने छोटी छोटी लोइयाँ काट ली हैं। अब इसको छोटी छोटी पूड़ी टाइप के बेलेंगे। ये देखिए बन गई हैं। और अब इसमें ये देखिए हम भर रहे हैं। ध्यान से देखिएगा, लोग कहते हैं मोमोज़ कैसे बनते हैं, उसमें डिज़ाइन कैसे बनती है, तो उसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगती, बस बनाने का तरीका आना चाहिए। देख लीजिए हम थोड़ा थोड़ा करके फोल्ड कर रहे हैं, ना कम भरना ना ज़्यादा भरना, मीडियम का भरना। तो थोड़ा थोड़ा करके हम लोग फोल्ड कर रहे हैं। तो एक मैं आप लोगों को बहुत अच्छे से दिखा रही हूँ, क्लियर आप लोग देख लीजिएगा। मेहनत भी नहीं लगती, बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत बढ़िया बनता है। बाहर कहीं ख़रीद तो बहुत महंगा मिलता है, आप अपने घर पे बना के खाइए, बहुत टेस्टी, घर के टेस्ट अलग ही रहता है। तो ये देख रहे हैं मैंने पूरा थोड़ा थोड़ा फोल्ड कर लिया। अब इसको नीचे थोड़ा सा दबा लेंगे और ये देखिए फिंगर की मदद से बन गया। ये देखिए बन गया, कितना बढ़िया मोमोज बना। ऐसे ही करके हम बहुत सारे बना लेंगे। ऐसे ही धीरे धीरे ये देखिए हमने दूसरा तैयार कर लिया है। ऐसे करके आप अपना साइज़ इसका छोटा हो सकता है, बड़ा हो सकता है, आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। किसी को इसमें कुछ और भी भर सकते हैं, सब्जियां और कुछ ऐड कर सकते हैं, शिमला मिर्च है, बहुत सारी सब्जियां जो आपको पसंद हो अपनी ऐड कर सकते हैं। बट मैंने तो पनीर कुछ भी ऐड कर सकते हैं, हमने तो इतना ही ऐड किया है।
मेरे वहाँ मोमोज स्टैंड तो है नहीं तो हम ऐसे ही चलने में बनाने वाले हैं और वो भी चूल्हे पे कढ़ाई में बनाने वाले हैं। तो आप लोग भी देख लीजिए कैसे बन रहे हैं। तो इसके लिए सबसे पहले कॉटन लेंगे और उसमें ऑयल लगा के पूरे चलने में अच्छे से लगा देंगे, क्योंकि ये छूट जाएगा। फिर देखिए हम मोमोज अच्छे से इसमें रख देंगे। ऑयल नहीं लगाएँगे तो छूटेगा नहीं तो इसलिए ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी है, वरना उसी में चिपक जाएगा। ज़्यादा भी मत।
अब मेरे मोमोज़ तो रेडी हो गए हैं तो सबसे पहले मैंने चूल्हा जला के उस पर कढ़ाई में पानी रख दिया, उसी में कटोरा रख दिया, उसके ऊपर ये प्लेट रखेंगे। आप पानी बॉयल होगा, प्लेट रख के ढक देंगे भाप में पकने के लिए।
ये देखिए बन रहे हैं मेरे वहाँ तो चूल्हे बना रहे हैं तो अब मोमोज़ तो बन गए हैं, फिंगर लगा के देख रहे हैं, फिंगर में नहीं लग रहा तो बन गए हैं ना तो अगर जो लगेगा तो नहीं बनेंगे। अब चलो हम इसको निकालेंगे। और ये देखिए मेरी मोमोज़ और सॉस तो कितना अच्छा लग रहा है। प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा। बाय बाय, मिलते हैं अगले ब्लॉग।